लोकसभा चुनाव से पहले पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की लहर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां एक तरफ लगातार रैलियां कर रहे हैं तो वहीं दूसरी ओर एक अक्टूबर की शाम को दिल्ली में बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई। देर रात तक चली इस बैठक में मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में होने वाले चुनावों के मद्देनजर उम्मीदवारों के नाम पर मंथन हुआ। बताया जा रहा है कि बैठक में तीन केंद्रीय मंत्रियों अर्जुन राम मेघवाल, कैलाश चौधरी और गजेंद्र सिंह शेखावत से राजस्थान विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए कहा गया है। दरअसल बीजेपी मध्य प्रदेश वाला फार्मूला राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भी लागू करना चाहती है। एमपी में हाल ही में जारी लिस्ट में बीजेपी ने तीन केंद्रीय मंत्रियों समेत सात सांसदों को विधानसभा चुनाव में उतारा है। इसके अलावा बीजेपी महासचिव कैलाश विजयवर्गीय को भी टिकट दिया गया है। वहीं कांग्रेस के नेता और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने एक बार फिर राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनने का दावा किया है।
एकजुटता से हम चुनाव लड़ेंगे तो इतिहास बदलेंगे। जो 30 साल में नहीं हो सका वो राजस्थान में इस बार होगा। दो महीने बाद कांग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी आप लोगों के आशीर्वाद से।
उधर बीजेपी पार्टी मुख्यालय में एक अक्टूबर की शाम को ही बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा, राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल सहित कई नेता मौजूद रहे। बता दें कि पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी पूरी तरह से एक्टिव मोड में आ गई है।